नमस्कार मैं जीशान जावेद आप देख रहे हैं न्यूस नेटवर्क पुड़े ललितपूर सिंग्रॉली रेल लाइन से प्रभावित किसान 21 दिसंबर से अमरण अंसन पर बैठ गए है उनका कहना है क्रिशी भूमी हमारी लेली अब हम खेती लाइक भी नहीं रहे नौकरी भी नहीं दे रहे ललितपूर सिंग्रॉली रेल लाइन से प्रभावित किसानों की समस्याओं का ततकाल, समुचित निदान करने का किसानों ने प्रसासन से मांग किये लेकिन किसानों की मांग पूरी होती दिखाई नहीं दे रही किसानों का प्रदर्शन देखते हुए प्रसासन ने काफी पुलिस बल इलाके में बुला लिया है जैसा कि आपने अपने स्क्रीन पर भी देखा होगा काफी पुलिस बल्क गोविंगर के रेलवे इस्टेशन के पास मौदूद है गोविंगर ललितपूर रेलवे परियोजना में बैठे किसान अमरन अंसन पर लगातार बैठे हुए हैं उनी में से एक किसान रमेश शुकला का कहना है हमारी तब्यत खराब हो गई और हम सीरियस हैं डाक्टरों ने धरना इस्थल पर आकर उनकी जाच किये और ततकाल उनको इलाज के लिए अस्पताल ले जाने के लिए कहा है लेकिन वो अस्पताल जाने के लिए तयार नहीं है उनका कहना है मैं अपने प्राण त्याग दूँगा लेकिन जब तक लड़कों की नौकरी नहीं मिलेगी मैं यहां से अस्पताल नहीं जाऊंगा फिर चाहे मेरी जान ही क्यों नहीं चली जाए अध्यक्ष कलेक्टर और पुरूरा प्रसासिक अमला इसके लिए जिम्मेदार होगा कई दीन बीट गए हैं लेकिन प्रसासन का कोई नुमानदा अभी तक उनके पास नहीं पहुँचा है माना जा रहा है जिस तरीके से गोविंगर के किसान बैठे हुए हैं उसी तरीके से ललित पूर से सिंग्रॉली तक के तमाम किसान लगातार इस बात को लेकर समय समय पर आवाज उठाते रहे हैं कि उनको नौकरी दी जाए जैसा कि जमीन लेते वक्त कहा था साब तोरते फिलहाल रीवा से कोविंगर तक के 20 किलो मीटर का काम पूरा हो गया है रेलवे प्रसासन यहां ट्रेंट चलाना चाहता है लेकिन किसान अड़े हुए हैं उनका कहना है पहले मुआपजा बाद में रेल खिला मेरा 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 में राति दौकर आपर गहां नहीं फिला जाए हुए है कुछल तिम् कोखान दीसटर सबस्कान म vamos to जाए तरी खिराहुरों सतनों हो देल खिलायक हो जाए हो जाए हो जाए हो है तादातरीम खबरों से जोड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन दबाए और देखते रहिए निउस नेटवर्क टुडे